Prabhat Khabar.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।
नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhat Khabar.com। Bihar में कोरोना संकट के बीच वर्चुअल पॉलिटिक्स का आगाज हो चुका है। बीजेपी ने वर्चुअल रैली से विधानसभा चुनाव की तैयारियां तेज कर दी है, जबकि जेडीयू ने वर्चुअल कॉन्फ्रेंस के जरिए कार्यकर्ताओं को एकजुट करना शुरू कर दिया है। मुख्य विपक्षी पार्टी आरजेडी भी डिजिटल स्पेस का खूब इस्तेमाल कर रही है। सोशल साइट्स के जरिए जनता तक अपनी बातों को पहुंचा रही है। सबसे पहले बात पीएम मोदी के चिट्ठी की। दरअसल Bihar में गर्मी के साथ ही चुनावी सरगर्मी भी बढ़ गई है। पीएम मोदी की चिट्ठी पहुंचाने के बहाने पटना की गलियों में बीजेपी नेता घूमने लगे हैं। इस दौरान मतदाताओं से मुलाकात करके पीएम नरेंद्र मोदी की चिट्ठी के साथ ही केंद्र सरकार की उपलब्धियों भरी बुकलेट भी दी जा रही है। कोशिश ज्यादा से ज्यादा जनता के बीच उपलब्धियों को पहुंचाना है। इसके पहले बीजेपी ने 7 जून को वर्चुअल पॉलिटिक्स का आगाज किया। वर्चुअल रैली में एलईडी स्क्रीन के जरिए लोगों तक अपनी बातों को पहुंचाया। दूसरी तरफ जेडीयू भी वर्चुअल स्पेस को जीतने की दौड़ लगा रही है। पार्टी के ट्विटर हैंडल से लेकर दूसरे Social Media प्लेटफॉर्म पर लगातार अपडेट्स किए जा रहे हैं। खुद सीएम नीतीश कुमार वर्चुअल सम्मेलन के जरिए कार्यकर्ताओं से मुखातिब हो रहे हैं। सीएम नीतीश कुमार के मुताबिक Bihar की जनता अपराध, अपहरण, नरसंहार के पुराने दौर को नहीं देखना चाहती है। उनका दावा है कि काम की बदौलत चुनाव में जीत मिलेगी। 15 सालों में किए गए ढांचागत और बुनियादी विकास के जरिए जनता का भरोसा कायम है। उन्होंने साफ कर दिया है कि Bihar में शराबबंदी जारी रहेगी। जेडीयू ने सीधे सीधे आरजेडी से सवाल करके दिखा दिया है कि आने वाले दिनों में हमले और भी तेज होंगे। अगर Bihar की सबसे बड़ी विपक्षी पार्टी आरजेडी की बात करें तो वो भी लगातार डिजिटल प्लेटफॉर्म का इस्तेमाल कर रही है। पार्टी के नेता फेसबुक, ट्विटर के अलावा दूसरे माध्यमों के जरिए अपने कार्यकर्ताओं से जुड़ रहे हैं। लॉकडाउन के दौरान तेजस्वी यादव फेसबुक और ट्विटर से लगातार समर्थकों से जुड़े रहे। हालांकि आरजेडी दूसरी पार्टियों जैसी तैयारी नहीं होने की बात तो मानती है, लेकिन उसका कहना है कि पार्टी लड़ाई में पीछे नहीं है, जबकि कांग्रेस खेमा फिलहाल शांत है। दरअसल डिजिटल स्पेस में राजनीति को नया विस्तार दिया गया है। कोरोना की वजह से ही सही पर राजनीति के मूड को बदलने का दौर देखने को मिल रहा है। हालांकि पहले भी डिजिटल स्पेस का चुनाव प्रचार में बखूबी इस्तेमाल हुआ है, लेकिन कोरोना काल में डिजिटल स्पेस के जरिए जनता से जुड़ने की कोशिश बढ़ गई है। कोरोना महामारी ने सभी पार्टियों को डिजिटल सेना तैयार करने की चुनौती दी है। बड़ी बात यह है कि अभी Bihar में औपचारिक रूप से चुनाव प्रचार का आगाज नहीं हुआ है। इस खबर में इतना ही। देश विदेश की तमाम बड़ी अपडेट्स के लिए देखते रहिए Prabhat Khabar.com।
Prabhat Khabar.com, विश्वास वही, रफ्तार नहीं।